हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं आपके IFAS ऑनलाइन के इस इंस्टीट्यूट में। ठीक है, तो फ्रेंड्स आज का जो हमारा लेक्चर होने वाला है बहुत ही ज़बरदस्त लेक्चर होने वाला है। ठीक है, आपको आज काफ़ी कुछ सीखने को यहाँ पे मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स आज हम यहाँ पे आपके लिए एक शॉर्ट कॉन्सेप्ट लेके आए हैं JNU के लिए, है ना। बहुत ही शॉर्ट कॉन्सेप्ट है और कॉन्सेप्ट क्या है आपके लिए, तो हम यहाँ पे एक चीज़ समझेंगे जिसका नाम है आपका यहाँ पे green's theorem. तो आज हम यहाँ पे green's theorem को समझेंगे क्योंकि इसके ऊपर जनरली एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं green's theorem की। तो उससे पहले आपको एक काम करना होगा, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हम आपके लिए इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग लेक्चर्स लेके आते हैं जिससे कि आपकी यहाँ पे हेल्प हो सके इन एग्जाम्स को क्लियर करने में, चाहे वो आपका जैम का एग्ज़ाम हो या किसी भी MSc entrance लेवल का एग्ज़ाम हो या आपका नेट का एग्ज़ाम हो या TIFR का एग्ज़ाम हो, जेट्स का एग्ज़ाम हो। तो आप हमारे सभी चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लीजिए, जो कि आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे इन सभी एग्ज़ाम्स को क्लियर करने में। ठीक है, तो चलिए अब हम अपने टॉपिक पे आगे बढ़ते हैं। तो आज का जो टॉपिक होने वाला है यह है आपका green's theorem. ठीक है, तो हम यहाँ पे अब डिस्कस करेंगे आपकी green's theorem के बारे में। तो लिख लेते हैं यहाँ पे green's theorem. ठीक है, तो यहाँ पे लिखते हैं हम इसको green's theorem, सॉरी आज का जो हमारा टॉपिक है ये होने वाला है green's theorem. अब बात आती है कि green's theorem की हमको जरूरत क्यों पड़ी। देखो फ्रेंड्स, है ना, जनरली हम मैथ्स में लाइन इंटीग्रल्स करते रहते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पे हम किसी भी मतलब अगर आपको लाइन इंटीग्रल दिया गया है तो मैं ये नहीं कह रहा कि आप लाइन इंटीग्रल को सॉल्व नहीं कर सकते। ठीक है, आप लाइन इंटीग्रल को ईजिली सॉल्व कर सकते हो और मैंने आपको सिखाया हुआ भी है लाइन इंटीग्रल्स, आपने मेरे जाके वीडियोस देख सकते हो। तो मैंने आपको यहाँ पे लाइन इंटीग्रल सिखाया हुआ भी है। हम उन बस उसी एक लाइन इंटीग्रल को सॉल्व करने के लिए हम एक थ्योरम और पढ़ते हैं जिसका नाम है आपका green's theorem. मतलब green's theorem से आप क्या कर सकते हो, आप किसी भी लाइन इंटीग्रल को सॉल्व कर सकते हो। अब आप बोलोगे सर क्यों, सर कैसे? ठीक है, तो या देखो जो आपका यहाँ पर green's theorem होता है ये क्या कहता है कि आपके पास कोई भी लाइन इंटीग्रल है, है ना, आप उसको सरफेस इंटीग्रल से बहुत बहुत ही ईजिली स्टेप में सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, लाइन इंटीग्रल में क्या है, आपको तीन चार स्टेप लगेंगे, लेकिन जब आप सरफेस इंटीग्रल को कैलकुलेट करोगे मुश्किल से दो स्टेप में आपका क्वेश्चन हो जाएगा। ठीक है, अब वो क्या दो स्टेप है मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले तो आप ये समझिए कि अगर कोई मेरे पास डिफरेंशियल इक्वेशन है जो कि आपकी कैसी है यहाँ पे कंटिन्यूस है, तो आप उसको ग्रीन फंक्शंस के फॉर्म में लिख सकते हो। तो ठीक है फ्रेंड्स, तो बात समझ में आ रही है आप लोगों को, ठीक है। तो देखो अब यहाँ पे होता क्या है, इफ मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, इफ आपके पास एक फंक्शन है एम, इफ एम जो कि आपका फंक्शन है किसका, एक्स वाई का, एंड एन ये भी हमारा एक फंक्शन है किसका, एक्स वाई का, और ये दोनों फंक्शन आपके यहाँ पे पार्शियली डिफरेंशिएबल है, ठीक है, मतलब आप इसको पार्शियली यहाँ पे डिफरेंशिएट कर सकते हो, ठीक है। यानी कि कहने का मतलब है डेल एम अपॉन, आप यहाँ पे इसको लिख सकते हो del y and del n upon del x. अगर आप इनको इस तरीके से लिखते हो, ठीक है, मतलब ये आपका पार्शियल डिफरेंशिएबल है और साथ में एंड ये फंक्शन आपका कंटिन्यूअस भी है, ठीक है, तब जो यहाँ पे ग्रीन फंक्शन होगा वो क्या हो जाएगा, तब फ्रेंड जो आपका यहाँ पे ग्रीन फंक्शन होगा तो हम लिख लेंगे यहाँ पे, तब then Green's theorem आपकी क्या हो जाएगी, तब जो आपकी यहाँ पे green's theorem है आप यहाँ पे इसको लिख सकते हो M D x plus N D Y, ठीक है, ये हो जाएगा इज इक्वल टू, आप यहाँ पे इसको क्या लिखोगे, अब देखो यहाँ पे हमारे पास क्या है, एम डी वाई है, ठीक है, तो आप यहाँ पे इसको लिखोगे N del N upon del x, ये आपका पार्शियल है, माइनस फिर फ्रेंड्स आप यहाँ पे इसको लिखोगे del M upon del y, ठीक है, यहाँ से हम इसको ब्रैकेट के साइन को हटा देते हैं, यहाँ से मैं इस ब्रैकेट के साइन को हटा देता हूँ, ठीक है, तो ये आपका इस तरीके से हो गया है और इसका ले लेंगे हम यहाँ पे एरिया इंटीग्रल, ठीक है, डी एक्स और डी वाई। तो फ्रेंड्स यही आपकी क्या कहलाती है, आपकी green's theorem कहलाती है। तो बात आपको समझ में आई। तो हमने यहाँ पे क्या देखा, हमने फ्रेंड्स यहाँ पर यह देखा कि यह आपकी एक green's theorem है, ठीक है। इफ एम एक्स वाई, अगर आपके पास एम एक्स वाई का कोई फंक्शन है, इसी तरीके से एन एक्स वाई, अगर आपका एन एक्स वाई कोई फंक्शन है, ठीक है, और वो आपका पार्शियल डिफरेंशिएबल है, यानी कि del M upon del y and del N upon del x, ठीक है, यह आपका पार्शियल डिफरेंशिएशन और साथ में कंटिन्यूअस भी है, ठीक है, तब आपकी जो green's theorem होगी उसका जो फ्रेंड्स स्टेटमेंट है वो कुछ इस तरीके का है कि ये आप देख सकते हो, यहाँ पर ये आपको एक लाइन इंटीग्रल दिखाई दे रहा है एम डी एक्स प्लस के एन डी वाई, ये आपका एक लाइन इंटीग्रल है। मैं इस लाइन इंटीग्रल को सॉल्व कर सकता हूँ इस एरिया इंटीग्रल से, इस सरफेस इंटीग्रल से। तो देखो बहुत ही ईजिली स्टेप में हो गया। यहाँ पर आपके पास जो एन होगा आप उसको एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियल करोगे, यहाँ पर जो आपके पास एम होगा आप उसको वाई के रिस्पेक्ट में पार्शियल करोगे।
देन जो वैल्यू निकल कर आएगी, ठीक है, आप उसको dx dy के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर दोगे तो ये आपका green's theorem कहलाती है, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब हम इसके ऊपर एक क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है, दो तीन क्वेश्चन देख लेते हैं और देखते हैं कि इनको हम सॉल्व कैसे कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए फिर अब हम अपना एक क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करते हैं। तो जो क्वेश्चन ये आपके लिए है, पहले आप इसको यहाँ पे राइट डाउन करिए, तब तक मैं आपके लिए क्वेश्चन लेके आता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखो क्वेश्चन क्या है हमारा, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कुछ इस तरीके का है, ये आपके पास एक इंटीग्रल है, ठीक है, एक्स डी वाई माइनस के वाई डी एक्स, ठीक है, आपको यहाँ पर इसका इंटीग्रल कैलकुलेट करना है around the x square plus y square is equal to, ठीक है, फाइंड द इंटीग्रल. आपको यहाँ पर इस इंटीग्रल का यहाँ पर आपको इसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी है फ्रेंड्स, क्या होगी। तो जल्दी से आप लोग इस क्वेश्चन को शुरू कीजिए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे इसका आंसर कर सकते हैं। तो थोड़ी देर वीडियो को पॉज कीजिए और देन आप इसको पहले खुद से सॉल्व कीजिए और फिर आप यहाँ पे इसका सोल्यूशन देखिए, ठीक है। तो करिए इसको यहाँ पे सॉल्व, मैं इसके अभी एमसीक्यू लिखूंगा, ठीक है, फिर आप यहाँ पे चेक करेंगे कि आपका आंसर आता है या नहीं आता है, ठीक है। उसके बाद देन मैं यहाँ पे इस क्वेश्चन को सॉल्व करता हूँ। तो फ्रेंड देखो यहाँ पे मैं लिखता हूँ इसके ऑप्शंस। ऑप्शंस ए मेरे पास है वन, ऑप्शन बी मेरे पास है जीरो, ऑप्शन सी मेरे पास है टू और ऑप्शन डी मेरे पास है यहाँ पर आपका माइनस का फोर, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपके कुछ ऑप्शंस हैं। तो चलिए अब इस क्वेश्चन को यहाँ पे हम सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे अपना लिखेंगे फॉर्मूला कि हमारा जो फॉर्मूला है वो क्या होता है। आपको मेरा साउंड आ रहा है? ठीक है, आपको मेरा साउंड आ रहा है तो बताइए। तो चलो फिर देखते हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले हम क्या करेंगे यहाँ पे, तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिख लेंगे आपका फॉर्मूला। फॉर्मूला हमारे पास एम डी एक्स माइनस का यह हमारे प्लस का एन डी वाई।
is equal to friends यहाँ पे आपके पास आएगा del N over del x minus का del m upon del y, और ये आपके पास हो जाएगा कितना, डी एक्स और डी वाई, ठीक है। ये हमारे पास इस तरीके का होगा। तो अब आप इसको अगर कंपेयर करते हो, तो अगर मैं इसको कंपेयर करता हूँ इन दोनों को, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर मेरे पास डी एक्स है और यहाँ पे मेरे पास डी एक्स है। तो यहाँ पर m की वैल्यू कितनी है, यहाँ पर m की वैल्यू है माइनस का y, और फ्रेंड जो आपका n है, ठीक है, जो आपका यहाँ पर n है, n की वैल्यू कितनी है आपके पास, यहाँ पर x है, n की वैल्यू यहाँ पर आपके पास x है। तो यहाँ पर अब आप क्या निकालोगे, अब आप देखो यहाँ पे पार्शियल हो रहा है, तो यहाँ पर आपका पार्शियल हो रहा है del N upon del x को, तो आप यहाँ पे पहले अपना निकाल लो del m upon del y, तो यह आपका माइनस का वन आ जाएगा। फिर फ्रेंड्स आप यहाँ पे निकाल लो अपना del N upon del x को, और ये आपका कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है, ये आपका फ्रेंड्स वन आ जाएगा। तो एक वैल्यू आपकी ये आ गई है और एक वैल्यू आपके पास ये आ गई है। तो ये दो वैल्यू आपकी निकल कर आई हैं। अब इस वैल्यू को वहाँ पे पुट करेंगे हम इस वाले इक्वेशन में, ठीक है, तो आपको लाइन इंटीग्रल मिल जाएगा। तो देखो बहुत ही सुंदर सा लाइन इंटीग्रल आपके पास निकल कर आएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर वैल्यू लगा देनी है, इसको हम नेक्स्ट पेज में ही कर लेते हैं, ठीक है। तो आपके पास जो फॉर्मूला था, फॉर्मूला मेरे पास क्या था यहाँ पर, एक्स डी वाई माइनस के वाई डी एक्स, मेरे को इसकी वैल्यू यहाँ पे कैलकुलेट करनी है। तो इसको मैं क्या लिखूंगा आपका, del N upon del x minus का del m upon del y, और ये आपके पास क्या है डी एक्स, और आप इसको लिखोगे यहाँ पे डी वाई, ठीक है। अब del N upon del x, तो del N upon del x की वैल्यू क्या है वन, ये वैल्यू वन है, माइनस, अब यहाँ पर आप देखेंगे del m upon del y की वैल्यू क्या है, प्लस माइनस का वन, ब्रैकेट डब्बा वन, या आपके पास हो जाएगा डी एक्स डी वाई। तो यहाँ से इसकी वैल्यू टू आ गई है और d x d y two मेरा बाहर आ चुका है, डेल एक्स और डेल, ठीक है। अब यहाँ पर आपको कुछ एरिया दिया गया है, एरिया हमारे पास है x square y square is equal to one, ठीक है। अब आपको पता है कि ये हमारा एक सर्कल का इक्वेशन है और वो हमारे पास क्या है, उसका रेडियस है। तो सर्कल का एरिया क्या होगा, तो एरिया आपको पता है सर्कल का, वो होता है हमारे पास पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमारे पास होता है इस तरीके का। तो अब यहाँ पर आप इसकी वैल्यू पुट कर देंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, यहाँ पे वन आ जाएगा। तो कुल मिला के मैं यहाँ पर इसका एरिया को मैं फ्रेंड यहाँ पर वन मान लेता हूँ, तो इसका जो आंसर निकल कर आ जाएगा वो आ जाएगा आपके पास टू।
ठीक है। तो ये रहा हमारे पास इस क्वेश्चन का राइट आंसर। यहाँ पर आप देख सकते हो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हमारे पास है टू। अब आप बोलोगे सर इसका आंसर पाई में क्यों नहीं लिखा, ठीक है, तो आप चाहो तो पाई में भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर भी आप पाई लगा लो, सभी में पाई लगा लो, ठीक है, सभी में पाई लगा लो, कोई दिक्कत नहीं है, मैंने छोड़ दिया था। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा आपका टू पाई, ठीक। तो इस तरीके से आप यहाँ पर इन सभी क्वेश्चंस को, इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे एक क्वेश्चन और देखेंगे, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन का लेवल आप देखेंगे तो मज़ा आ जाएगा आप लोगों को, ठीक है। ऐसे ही करना है सारे के सारे क्वेश्चन, कुछ नहीं है इन क्वेश्चन में। देखो क्वेश्चन क्या है आपके पास फ्रेंड, यहाँ पर आपके पास जो क्वेश्चन होगा वो किस इस तरीके का है। यहाँ पे आपको दिया गया है इंटीग्रल, ठीक है, यहाँ पर आपको एक इंटीग्रल दिया गया है और उस इंटीग्रल में आपको यहाँ पे दिया गया है माइनस का वाई स्क्वायर डी एक्स, ये हमारे पास है फ्रेंड्स माइनस का वाई स्क्वायर डी एक्स और प्लस ये आपको क्या दिया गया है एक्स वाई डी वाई। आपको इसका यहाँ पे इंटीग्रल कैलकुलेट करना है, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको यहाँ पर इस इंटीग्रल की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। तो हम, आप चाहो तो इसको वैसे भी सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन मैं ज़्यादा नहीं आ रहा, मैं इसको सिंपल यहाँ पे ग्रीन थ्योरम से सॉल्व करना चाहता हूँ और देखना चाहता हूँ कि इस इंटीग्रल की क्या वैल्यू निकल कर आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर हम अप्लाई करेंगे ग्रीन्स थ्योरम को। तो ग्रीन्स थ्योरम को जब मैं यहाँ पे अप्लाई करता हूँ तो देखो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये हमारे पास क्या है फ्रेंड्स, ग्रीन्स थ्योरम। तो ग्रीन्स थ्योरम का सिंपल सा मतलब है, क्या मतलब है, तो पहले हम यहाँ पे लिखेंगे ग्रीन्स थ्योरम, यह आपके पास होती है एम डी एक्स प्लस के, यह हमारे पास होती है एन डी वाई और is equal to integral del N upon del x minus का del N upon del y bracket one, ये हो जाएगा आपके पास डी एक्स और डी वाई, ठीक है, इस तरीके से। तो अब यहाँ पर अब आप इस चीज़ को देखो, बहुत ही इंटरेस्टिंग सी यहाँ पे चीज़ें हो रही हैं। तो यहाँ पर इंटीग्रल m की वैल्यू कितनी है, ये मेरे पास m है, तो यहाँ पर माइनस का y square d x plus N की वैल्यू कितनी है x y d y is equal to integral del upon del x, N की वैल्यू कितनी है, तो फ्रेंड आप देखोगे ये मेरे पास होता है n और ये मेरे पास होता है m, ठीक है। तो n की वैल्यू कितनी है एक्स वाई, ये वैल्यू मेरे पास कितनी है आपकी एक्स वाई, और माइनस के साइन यहाँ पर डेल अपॉन डेल वाई और n की वैल्यू कितनी है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखोगे n की वैल्यू है हमारे पास माइनस के y square d x dy, ठीक। अब हम इसको अगर सॉल्व करेंगे तो यहाँ से यह आ जाएगा y माइनस का, इसको अगर सॉल्व करेंगे तो माइनस माइनस प्लस, यह आपके पास कितना है टू वाई, यहाँ से यह आ जाएगा आपके पास डी एक्स और डी वाई, ठीक है। अब यार यहाँ पर ये जो आपको इंटीग्रल दिया गया है यह आपको एक कर्व रीजन के बीच में था, ठीक है, मैं यहाँ पे बनाना भूल गया। यहाँ पर यह आपके पास क्या है, एक कर्व रीजन है कुछ इस तरीके का, यह आपके पास है जीरो से वन, ये भी आपके पास है वन, ठीक है। तो आप यहाँ पे इसको क्या लिखोगे, यहाँ पर आप इसको लिखोगे फ्रेंड्स वन, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा आपका वन, ये मेरे पास y है और ये मेरे पास क्या है x है। तो आप लिमिट देख सकते हो कि x की लिमिट जीरो से वन है, y की लिमिट भी जीरो से वन है। तो यहाँ पर अगर मैं इसको सॉल्व करता हूँ तो ये आपके पास आ जाएगा कितना, जीरो से वन, यह आ जाएगा dx, और यहाँ पर आप लगाओगे जीरो से वन, यह आ जाएगा आपके पास थ्री वाई और dy, ठीक है। इस तरीके से ये आ चुका है। अब आप यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई करो तो ये तो हो जाएगा मेरे पास x ब्रैकेट जीरो से वन, ये मेरे पास कितना है three y square by two, ये हो जाएगा जीरो से वन। तो यहाँ से मेरे पास थ्री बाई टू इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो देखा आपने, मतलब अगर आप इसका लाइन इंटीग्रल निकालते लिटरली, ठीक है, तो आपको सबसे पहले तो x और y में एक चाहिए था रिलेशन, क्योंकि मैंने आपको हमेशा बताया है कि जब भी आप कभी दो वेरिएबल के क्वेश्चंस को सॉल्व करो उसको सबसे पहले एक वेरिएबल में कन्वर्ट करो, ठीक है। तो आपको यहाँ पर इसकी हेल्प से आपको एक रिलेशन मिलता एक्स वाई में, वहां से या तो आप एक्स का निकालते या वाई का निकालते, फिर आप इसको इक्वेशन में पुट करते, फिर आप उसको सॉल्व करते, लिमिट लगाते, ये सब। अब लेकिन ग्रीन्स थ्योरम ने क्या काम कर दिया, ग्रीन्स थ्योरम ने ये बोला भाई लाइन इंटीग्रल निकालने की कोई जरूरत नहीं है, सरफेस इंटीग्रल निकालो। अब आप बोलोगे सर एक तो हो नहीं रहा, सरफेस कहाँ से होगा, ठीक है। तो सरफेस में उसने बोला सिंपल आपको कुछ नहीं करना है, आपको del N upon del x कर देना है और आपको del N upon del y कर देना है, जो वैल्यू आएगी उसको जस्ट इंटीग्रेट कर देना है, खत्म हो गया क्वेश्चन। लिमिट आपको क्वेश्चन में गिवन ही होगी। तो ये हमारे पास आपका एक क्वेश्चन था। आई थिंक आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब यार इसी के ऊपर बेस मैं आपको एक क्वेश्चन और देता हूँ, तो बहुत ही बढ़िया सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है फ्रेंड्स आपके पास, क्वेश्चन है यहाँ पर आपके पास, आपको यहाँ पर क्वेश्चन में गिवन है f is equal to y square, ये आपको गिवन है f is equal to y square, और फ्रेंड्स g आपको यहाँ पे दिया गया है एक्स स्क्वायर, ठीक है। आपको यहाँ पर f और g की वैल्यू दी गई है और आपको यहाँ पर कैलकुलेट करना है इसका, आ, इसका लाइन इंटीग्रल, ठीक है, यूजिंग ग्रीन्स थ्योरम। तो हमको यहाँ पर यूज करना है, है ना। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, find the line integral using using Green's theorem.
ठीक है, green's theorem का हमको फ्रेंड यहाँ पर यूज करना है। बहुत ही बढ़िया से यहाँ पे क्वेश्चन आपका हो जाएगा। और लिमिट आपको यहाँ पे दी गई है कि फ्रेंड हमारे पास जो x की लिमिट है, जो हमारे पास x की लिमिट है वो आपकी ये है, और हमारे पास जो y की लिमिट है वो आपकी ये है। तो x की लिमिट भी गिवन है और आपको यहाँ पे y की लिमिट भी गिवन है। अब आप इस क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करेंगे। मैं आपको इसके ऑप्शन लिख देता हूँ। ऑप्शन है हमारे पास यहाँ पर टू, ये ऑप्शन है आपके पास माइनस का वन, ये ऑप्शन फ्रेंड आपके पास है फोर, और ये वाला ऑप्शन आपके पास है माइनस का टू। ठीक है, अब आप मेरे को बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो चलिए अब देखते हैं यहाँ पे इस क्वेश्चन को सॉल्व करके। तो बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन होने वाला है। यहाँ पे सबसे पहले तो आपको f दिया गया है और आपको यहाँ पर g दिया गया है। तो मैं यहाँ पे आपको फॉर्मूला लिख देता हूँ। यह आपके पास हो जाएगा f डी एक्स और प्लस यह आपको दिया गया है यहाँ पे g d y is equal to, यहाँ पर आप इसको लिखेंगे क्या, del g upon del x, ठीक है, और माइनस का यह हमारे पास है del f upon del y bracket में वन, यह आपके पास हो जाएगा डी एक्स और डी वाई। ठीक, इस तरीके से यहाँ पर आप इस चीज़ को लिख सकते हो। ग्रेट। अब आपको पता है कि f की वैल्यू कितनी है, तो यहाँ पर f की वैल्यू आपको वाई स्क्वायर दी गई है, g की वैल्यू आपको यहाँ पर एक्स स्क्वायर दी गई है। तो यहाँ से आपके पास del f upon del y, ठीक है, कितना आ जाएगा आपके पास टू वाई, और यहाँ से आपको del g upon del x is equal to यह आ जाएगा आपके पास टू एक्स। अब इस वैल्यू को उठा के वहाँ पे पुट कर दो, तो ये हमारे पास है इंटीग्रल। तो इसको मैं रखूँगा यहाँ पे, इसकी वैल्यू लगा रहा हूँ, तो इसकी वैल्यू क्या है टू एक्स, यह आपके पास है डी एक्स माइनस यहाँ पे आप लगाओगे टू वाई, ये वैल्यू हो जाएगी आपके पास डी वाई, ठीक है, सॉरी, तो ये हमारे पास इस तरीके से नहीं आएगा, अभी इसको रफ कर देते हैं, ठीक है, ये मैंने रफ कर दिया। और यहाँ पर अब आप देखो del g upon del x की वैल्यू कितनी है two x minus del f upon del y की वैल्यू कितनी है टू वाई। यहाँ पर ये हो जाएगा आपके पास डी एक्स, या आपके पास हो जाएगा डी वाई। यहाँ से टू कॉमन आ रहा है तो आप यहाँ पर इसको लगाओगे तो ये आपके पास हो जाएगा कितना एक्स, यहाँ पर ये हो जाएगा d x d y bracket minus integral, यह आपके पास हो जाएगा वाई, आप इसको लिखोगे डी एक्स और डी वाई। अब हम यहाँ पे लिमिट लगा देंगे तो लिमिट बहुत ही बेहतरीन हो जाएगी आपके पास। इसकी लिमिट है जीरो से वन यहाँ से, और इसकी लिमिट है जीरो से टू एक्स डी एक्स और डी वाई, माइनस का साइन, इसकी लिमिट है जीरो से वन, इसकी लिमिट है जीरो से टू वाई डी एक्स और डी वाई, ठीक है। चलो करते हैं इसको सॉल्व। तो अगर हम इसको यहाँ पे सॉल्व करते हैं तो आप देखो क्या आएगा, तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा टू, ब्रैकेट। तो इसको लिखेंगे तो y की लिमिट कितनी है टू, तो y पे टू आ जाएगा और इसका करेंगे तो यहाँ से यह आ जाएगा x square by two, limit लगाएंगे जीरो से वन, ये बचेगा आपके पास टू क्योंकि वहाँ पे y की लगा दी, माइनस फिर फ्रेंड आप देखेंगे तो वहाँ पे y हो जाएगा y स्क्वायर बाई टू, इसकी लिमिट लगाएंगे हम जीरो से, y की लिमिट कितनी है जीरो से टू और इसकी लिमिट कितनी हो जाएगी आपकी वन, ठीक है। तो ये रहा। अब इसको आप सिंप्लीफाई करो, तो जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये टू हो जाएगा, ये फ्रेंड्स आपका टू हो जाएगा, यहाँ से आपका ये कितना आएगा, ये आ जाएगा आपका वन, तो ये हो जाएगा आपका टू ओवर टू माइनस यहाँ से आप इसको करोगे तो फोर आएगा, फोर बाई टू, ठीक है। तो अब हमारे पास कितना आ रहा है, तो इसको अगर हम सिंप्लीफाई करते हैं, इसको अगर हम सिंप्लीफाई करते हैं तो देखो ये हमारा टू हो जाएगा और यहाँ से आपके पास वन माइनस, ठीक है, ये आपके पास कितना आएगा टू आएगा। तो इसको अगर सॉल्व करेंगे तो आंसर माइनस का टू आ जाएगा। तो फ्रेंड देखो इस क्वेश्चन का आंसर हमारे पास कितना आ रहा है माइनस का टू, मतलब इसका जो लाइन इंटीग्रल है, इस क्वेश्चन का जो लाइन इंटीग्रल है वो हमारे पास है आपका माइनस का टू, ठीक है। तो आई थिंक आप लोगों को यहाँ पे चीज़ें समझ में आ गई होंगी बढ़िया करके अच्छे से, ठीक है। तो अगर आपको ये चीज़ समझ में आ रही है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में यस लिख सकते हैं। तो ये चीज़ें हैं, या आज हमने यहाँ पे थोड़ा सा ग्रीन्स थ्योरम के हमने कुछ क्वेश्चन यहाँ पे देख लिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हमारा एक छोटा सा आपका शॉर्ट कॉन्सेप्ट था JNU एग्जाम्स के लिए, ठीक है, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन जनरली आपसे एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, ठीक है। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए क्योंकि हम इस टाइप के आपके लिए और भी शॉर्ट कॉन्सेप्ट वीडियोस लेके आते रहते हैं। तो मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you, keep learning and bye bye, ठीक है फ्रेंड्स, बाय बाय।